मैं अजय हूँ अभय हूँ इसलिए सर्वशक्तिमान हूँ तू नाजर है नाभय है तू तु तुर्वट्टीमान है अभय होता तो सर्वशक्तिमान होने का वरदान नहमागता और यहां आकर शिव भक्तों की अराधना में विग्निन डालता ब्रह्मा जी ने वर्दान देती समय ये भी इस पश्ट कहा था कि शिव भक्तों का विरोध न करना उन्हें किसी प्रकार का कोई कष्ट न पहुचाना अन्यथा विनाश को प्राप्थ होगा अब वही शन आ गया है दूशन तुम्हारी इन बातों से दूशन भैबीत होने वा है कि आगए चमारे शाद्रशन चलाए है हमें घन नहीं जाकि आप शिप्वद दरे है हमें नहीं पता था इस वर्यद्ध शिवाब की रख्ष्ट करते हैं राजा चंदर सभ्शन जब तक आप शमने प्रति हैं प्रता था था कि शहात्यों इंडर ने हर दो देखें आप द नहीं करेंगे यह अध्मान जी की गदा हमें दंडित करती ही रहेगी है शिव स्वरूप हनुमान जी मेरी प्राजना है आप अपने मूल रूप में प्रकट होकर राजा सिंगहादित तथा राजा रिपूदमन को ख्षमा करें आप दोनम उससे नहीं शिव स्वरूप हनुमा श्यमा दन्दे ओम नमाश्षिवाय। कर्ष्ट निराशा दुख पीडा इन सबसे पीडित प्राणी जब मेरा उचारन करता है तो इस सत्य का भी अनभव करता है कि मैं हर पीडा का उपचार हूं मैं ओमकार हूं कार्तिके तो अपने मयूर द्वारा अगस्त रिशी के आश्रम में पहुच जाते हैं और धर कैलाश पर नंदी वगनेश उनकी प्रतीक्षा करते हैं शिव पार्वती भी पुत्रों के विवार से प्रसंद है कार्तिके लोटते हैं दोनों भाई शिव पार्वती के पास आते हैं नारधी प्रसंद है दोनों के विवाह की चर्चा चलने पर कार्ति के विवाह ना करने का निरणय सुनाकर शिर्व भुत्ति का प्रचार करने का अपना संकल्प दोहराती है अम नमाशी वाय, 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 अम नमाशी वा चुल उठ उठ बहुत हो गई तेरे भक्ति उठ चल अरे मा अरे सुनो तनिक तनिक सुनो मा अब मैं कोछ नहीं सुनूगी तेरी चल घर चल अब पूजा भक्ति में विगन मठ डालो चल बड़ायः भक्ति वाला भक्ति करेगा चल मा, मा, मा तुम्हें पाफ लगेगा मा लगने दे मा, बगवान चुझे उजे कुरूत हो जाएंगे वह ने दे, चल, घर चल नहीं अरे सुन, सुन तो घर बोलिनाथ, मेरी मा को शमा कर देना कोई तक आपके उशे में कुछ नहीं जानती इसलिए, इसलिए ऐसा वाल तब कर रही है उससे शमा कर देना, बगवान उससे शमा कर देना उससे शमा कर देना Ом Namati shiva अरे ओ महापंदिय, मा नहीं जानती और तुझे, तुझे सारा ग्यान धियान है अब चलता है या नहीं रॉच्छाप? नहीं नहीं, तो फिर ले ये मा भोले नाथ भोले नाथ भोले नाथ भोले नाथ मेरी मा का अप्राइश शमा देरेना उसे शमा देरेना प्रभू तो तो नहीं चलेगा? नहीं मैं बबाशुक को परजने की कि बना नहीं आँका भोले नाथ भोले नाथ बालक श्रीकर की माता ने आश्चर चकित होकर जब शिवलिंग पुना स्थाफित होते देखा तो उसे मानना ही पड़ा कि भक्ति में शक्ति होती ही है तब श्रीकर ने भोले नाच से राजा सिंधादित्य और राजा रिपुदमन के पराभव वह राजा चंद्रसेन के कल्यान की कामना प्रकटकी जो की परमप्रजा पालक और सदेव शिव भक्ति में लीम रहने बाले एक सत्पुरुश्रे लिए महाराज चंद्रसेन की जय हो महाराज राजा सिंधित्य और राजा रिपुदमन ने हमारी उज्जेन नगरी को चरों तर्फ से खेल लिया है हमारे सेना पती सेना के साथ उनका सामना कर रहे है महाराज जैसी भूलेनात की इच्छा ओम नमस्षिवार ओम हमारे लिए क्या गया है पिता शरीप वहीं मैं सूछ रहा हूं कि ऐसे स्थिती में हमें क्या करना चाहिए और रिपु धवन के सेनाओं ने हमारी उज्जेन नगरी को चारों और से घेर लिया वे नगर पर आक्रमन कर राजा चद्रसेन को बंदी बना कर यहां अपना अधिकार अस्थापित करना चाहते हैं हम ऐसा नहीं होने देंगे हम शत्र से युद्ध करेंगे यह दप हम ब्राह्मन हैं किन्तो अपनी जन्भूम की रक्षा के लिए हम युद्ध करेंगे हाँ पिता शरीव हमें युद्ध करना ही होगा पुत्रों राजा और राजी के प्रती तुम्हारी पवित्र भावना से मैं प्रसंद दूद्ध मुझे दर्व करना है कि यह समय भावना के वेक में बहने का नहीं है हम ब्राह्मन युद्ध करने की कला और कौशल से सर्वथा अनभिग अस्त्र शस्त्र हम चलाना नहीं जा इस समय जब राज को शक्तियों ने चारों ओर से घिल लिया है किसी भी समय आक्रमन हो सकता है राज जिके स्वामी पूज आराधना में बैठे हैं गो राश्चर तो ब्राता श्री जिन्हें युद्ध करना चाहिए वे भक्ति कर रहे हैं तो आप भक्ति करने वालों के लिए युद्ध करना आवशक हो गया है हमें अपनी मातर भूमी की रक्षा करनी ही होगी सुना नहीं पिता श्री ने क्या कहा हम ब्रहमण हैं वेध पाठी है हमें युद्ध करना आता ही नहीं तो हम युद्ध करेंगे कैसे कैसी विलक्षन स्थिती है युद्ध करने वाले राजा चंद्रसेन भक्ति करना तो जानते हैं लेकिन हम भक्ति करने वाले वेध पाठी य लियोध्य होते हुए शीव भगवान के भागत भी है। पित शुट यभी तो सत्थ है कि परतेक नाड़ी अपनी जन भूमी और अपनी मात्रहण से जुड़ा हुआ है। कि धर्थी पर जंब लेने के पश्चाद भगवान पिता के रूप में और धर्थी मा के रूप में ताली का लालन कोशण करते हैं भगवान से जुड़ा हुआ होना जितना आवश्यक है उतना ही आवश्यक है अपनी जंग भूमी से जुड़े रहना कि राजा चंद्रसेन को राज्य और प्रजा के हित में इस समय शिव राधना की नहीं कि युद्ध की तैयारिया करने चाहिए पुद्रु किसको क्या करना चाहिए इस तर्क में ना उरजकर हमें अपना कर्तम भी पालन करना चाहिए पर इतना अवश्य मांदो कि भगवान शिव की आराधना करने वाले राजा चंद्रसेन की रक्षा स्वयम भगवान शिव करें यदिस्थिती ऐसी है तो फिर हमें चिंता और तर्क विदर्क करने की क्या आवशक्ता है तुम अपने कर्तब्य से विमूख होने की चिस्चा म करो पुत्र अब हमारे लिए कौन सा कर्तब्य शेश रहता है पिताश्री कर्तब्य तो अब राजा चंद्रसेन को पूल करना है आयू बढ़ते ही तुम स्वयम को महापधिमान समझ कर तर्क को तर्क करने लगे हो ये भूल जाते हो कि आयू और क्यान में तुम्हारे पिता तुम से बढ़े हैं और ये भी भूल बैठे हो कि सीमा और मर्यादा का उडंगन तुम्हें उपर नहीं नीचे ले जाएगा पुत्र जहां से उपर उठना कठीन ही नहीं असंभव भी होता है शमा करने पिताश्री ऐसा कुछ अंचित तो हमने नहीं कहा क्यों नहीं आज त तब्र का उठाथा इसलिए मैंने राजा चंद्रसें की चर्चा की सीमा और मर्यादा का उलंगन करने का मेरा भिप्राय नहीं था मैं ख्षमा प्रार्थी हो पिताश्री अब हमें आध्या करना होगा अपने राजा का अनुश्रण करना होगा इस संकत की घड़ी में राजा के साथ प्रजा को भी शिव आराधना करने होगी कि शिव क्रपा प्राप्ति का यहीं एक मात्रु पाय है शत्रु एग नहीं दो दो है और अत्यंत बल्शाली भी उन्हें युद्ध में परास्त करना असंभाव है केवल शिव क्रपा से ही शत्रु का विनाश संभाव है किया अभव सब मिलकर भःवानशHH की आराध्न आरम करें कि वही करना होगा हम सब। नदी के तक पर चलेंगे और कि शिवा राध्न करेंगे ओ नमास और नमास शिवाई पॉ नमास हूं नमास शिवाई नमास हो नमास शिवाई ओ नम str ilenτη मनालम शिवाए, ओम नमा शिवाई ॉम नमा सिवाई शिवाई, ओम नमा सिवाई एक ओर ने स्वार्थ भक्ति में लीन शिव भक्त बालक श्वी कर वेद व्रत्व उसके चारों पुत्र भोले ना की दर्शनार्थ सनलगन है तो दूसरी ओर स्वार्थ की भावना के वशिभूत होकर राक्षस दूशन गम्ह देव को प्रसंद करने का प्रयास कर रहा है और्रम्हँटेवा है हुमियों नवर्थ आमाशिवाई लो अमाशिवाई वे ard जुपेदा नवर्थ नमाशिवाई लो वेड़े लो दो दोमाशिवान वे एंग दो तो माशिवाई inlandघ उनमाशिवाई ओम नमाशिवाय,ॉम नमाशिवाय,ॉम नमाशिवाय YEE और थाम्पर्म्हतिवाय कि है। Oṁ ब्राम्दिवय नमा Om Brahmadivāya Nama Om Namah Shivar Om Namah Shivar Om Namah Shivar Om Brahmadivāya Nama Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya किया होगा मेरी बीची शिक रगा ना जाने लिग्वान कब दर्शन देंगे अ व्य做क्त कर दो रहेम दू रहेम उ मिद्वाण अ परक्भे। हे दूशन हम तुम्हारी तपस्या से अती प्रसंद ब्रह्मदेव मैं आपको प्रसंद करने के लिए तो तपस्या कर रहा है अब वर्दान मांग लूँ जो मांगना है अवश्य मैं जो चाहँगा वहीं वर्दान देंगे ना आप है अवश्य देंगे यए मुझे सर्व शक्तिमान होने का वर्दान दीजीए ग्रह्मदेवु तुम कैसे सर्वशक्तिमान हो सकते है वह सब नहीं जानता ब्रह्मदेव ज feeling चाहा वर्दान मांगने और देने का वचंद द्या गया है अब तो जो मैं मांगुँंगा आपको वही तुम्हारी शक्तिकारी नहीं करेगी यदि तुमने शेव अथ्वाशिव भक्तों की शक्ति से टकराने का पैत्न किया तो तुम अकाल मित्यू को प्राप्त होगे वह सब देखा जाएगा ब्रह्मदेव आप वर्दान तो दें कि मैं सर्वशक्तिमान हूं काहाए तो वर्दा चाता हूं कि इस परदान का दुरूपयोग मत करने दुरूपयोग और सदुपयोग ज्यानि ध्यानियों की भाषा है बहुत एक जीवन जीनेवानों को उपयोग सब्दी सही नहीं दूशन ऐसा नहीं है सभी प्राणियों के हित में रचनात्मक कार्य करने को सदुपयोगी ता और विनाशात्मक कार्य करने को दुरुपयोगी ता कहते हैं सदुपयोगी कार्य करने से जीवन सभन हो जाता है और दुरुपयोगी कार्य करने से जीवन की तुर्गती हो जाती है प्रमदेव मैं यहां वर्दान लेने आया हूँ और आप वर्दान देने आया है प्रवचन सुने ना मैं हाया हूँ ना आप przy 6 no to लश्टनात्मकार्य और संद्धूपयोक्ता की चर्चा कर रहे हैं इसके आफ देवगण हैं तो रश्टनात्मकार्य के अथिरिक्ष आपको करना ही क्या है कि विनाष और दुर गती की चिंता को त्याकर आप मुझे वर्दान दें वर्दान क्राप्थी के पूर्वहित कुमारी अहेंकार से पून है तो वर्दान प्राप्थ होने के पछात क्या घिक को क。 तो क्या आप वर्दान नहीं देंगे हिसंद्नो कर आया हूं як वचंबद्ध हुं 5 इसलिए वर्दान त्वह शित द NPC नुगा तो फिर शक्तिमान होने के पश्चात अब शिव और शिभ भक्त मेरे सब्मुक कहां डिक पाएंगे अब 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 आसे हैं अब हुआ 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 श्युक्त ये इस लिए कहती हुकि यदी भ्हगवाद्शिव तुछ प्रसंग होते तो आवशे प्रकट प्रकट नहीं होते हैं उनलगा नशवा प्रकट होते हैं तो लगता है ना मातू थो थो अपनी मां को पाथ पड़ा रहा है नहीं मा नहीं मैं तो भगवान शीव जी की प्रकट होने की बात बता रहा हूं तु तु ऐसे नहीं मानेगा न रहेगा बास न बजेगी बासुरी अब तो अगवान शिव जी शीघरा ही प्रसंद्न हो जाएंगे यह जग कर कि पूत्र के साथा इसकी माथा भी शीव मिन पर माथा ठेक रही है तोम नमाश सीबार WORM्नामाश सीबार रिल्ड ब्री थागा. प्रुब्स भिल्ट प्रेट का आमाय aun रिल्ट बनलेशों लगजार सय थाट यह बालक भी यह सब मिलकर शिव भक्ति में लगे हुए है शिव को प्रसंद करके शक्ति राप्त करना चाहते हैं कि ब्रह्मा ने यही तो कहा था कि शिव भक्ति मेरे बिनाश का कारण हो सकते हैं कि ऐसा होने से पूर्व मैं इनका ही सरुनाश क्यों ना कर दो हाहा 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 यह माया नहीं पुत्र माया भी है मुझे तो यह शत्रु राजाओं की कोई रणनीती प्रतीत होती है शत्रु राजा क्या आताश गमन भी कर सकते हैं नहीं यह तो इस पस्त दिखाई दे रहा है कोई माया भी राक्षस है अरे दुष्टो क्या शिव का नाम लेने से तुम्हें शक्ति मिल जाएगी यदि मिल भी गई तो होगा क्या हम तो अपने राजा और राजी की रक्षा के लिए शिव नाम का जाप कर रहे हैं यह शिव भाक्त यह सत्य भाशन करेगा न तो मैं सब कुछ नश्ट भ्रश्ट कर दूंगा भगवान शिव की शरण में आयोए हम लोग असत्य भाशन क्यों करेंगे अराई शिव भगतों फिर तुमने सबस्काना में भी तो इसका परिशनाम भी भुगत्था पड़ेगा तेकर皆さん रहीए हम सबीं शिव णाम का जाप करके भगवान से प्रात्ना कर रहे थे कि वह हमारी और हमारे राजी की रख्षा करें किन्तु प्रति तुम्हारी शद्धा भक्ति इतनी दुर्बल है कि एक राक्षस की विक्रालता क्या आगे टूट गई कि आओ हम पांचों मिलकर भगवान शिव को पुकारते हैं है कि देवाधी देव है देवों में परमदेव देव विश्वर है भोले नाद दया करो प्रभू रक्षा करो भगवन शर्नागत को उभारो मेरे प्रभू ओप्रमश्वाद कि ने ये मह रह् отправ हो ये भाज सीव क्या है आराजा रुफो धिक्रेस की ये आराजा रुफोस्ती की वत्रस्ते वीदे की की आराजा रुबूता मंति प्रिश्प cycle हाना जाशिंग दिद्टकी जैए हाला जा रिंगुला गर्नकी जैए नामसिवात हात दिया ठैयर कें यूशार हम राजय की सेनस को बंदि मणा कर लिया है यह को देखो हमारे शश्वरु राजा जंद्र सेन को बंदी बना लिया गया ह difficulty çeker寅 से सब्भूरे सब्सक्राइड फिर हमारे शक्त्रु चंद्र सेन का वश्कर他 तो जो क्या अारत? ना करा जी विए 1-2-D हमारे राजा चंद्रसेंग का वद मत करो जदी वद करना ही है तो पहले मेरा वद कर डालो इन दौनों का वद कर डालो भूलिनाथ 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 व्रुद्राव मार्ण अरुमार्ण हे बारोगी व्रुफ्रावन जैशिव शंकर हर हर महादेव मेरे लिए क्या आग्या है प्रभू मेरे आग्या पून करने से पूर अपने स्वरूख को जानो वत्स मैं आपका ही प्रति रूप हो प्रभू सत्य यही है वीर बजरंग बली तुम रूद्र रवतार हो तता मेरे यंच से माता अंजना और पिता केसरी के पुत्र के रूप में श्रीहरी विश्मु के अवतार श् आग्मन सफल हो जाएगा प्रभू मैं अभी तक श्रीराम के आग्मन की पतीक्षा कर रहा हूं उनके आग्मन से पूर तुम्हें अन्यकार ये पून करने होंगे अनुमान अग्या करें भोलेनात तुम्हें अन्याईव अत्याचारी राजा सिहधित्य और राजा पर होने वाले अन्याई वह अत्याचार को आपका ये अंचावतार कैसे सहन कर सकता है देवादी देव आपने शिंत रहें मैं उन दुस्टों को अवश्य दंडित करूंगा केवल दंडित करना और भक्तों की अराध्मा के फल फरूत उन्हें दर्शन और आशिरवाद भी तुम ही देना यही मेरी इच्छा है आपकी इच्छा ये दुद्रावतार पूर्ण करेगा हर हर महादेश हुष खगुछुष झ को एपने मैं ह इच्छा लखुछुछ। हाँ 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 दो हाँ दो हर हर महादेर तो तुम शिर्ध धक्ती करोगे मैं अईसा नए उनद जुँगा मैं सबको नष्ट फ्सकरण दूंगा सब प्रकता है किस ने रोका मुझे कौन है मेरा रोटख तेरा अवरोधक तेरा काल है हाहा शेव भक्तों पर अत्याचार करके तुने अपने काल को बलाया है मैं सर्वशक्तिमान हो और जो सर्वशक्तिमान होता है उसका कोई काल नहीं होता अग्यानी सर्वशक्तिमान कभी निर्दोश परत्याचार नहीं करता ना अपने मुझ से अपने को सर्वशक्ति संपन्न कहता है उसका कोई काल नहीं होता किन्तु तुझ में ये तीनों ही प्रकार कोई न पोच्ट ना अंयधा विनाश को प्राप्ट होगा अब वही शर्ड आ गया है दूशर्ड तुम्हारी इन बातों से दूशर्ड भैबीत होने वाला नहीं मैं कहता हूँ यदि तुम अपना हित चाहते हो तो चले जाओ यहां से हुआ है है हुआ हुआ है एक अफ की करते हम से भयंकर भूलो है राजा चंद्रसें जब तक आप यह ख्षमा नहीं करेंगे यह कि गणा हमें दंडित करती ही रहेंगी कि एप शिव सवरूप हनुमान जी मेरी प्राजना है आप अपने मूल रूप में प्रकट होकर राजा सिंगह दित तथा राजा रिपुदमन को ख्षमा करें आप दोनम उससे नहीं शियो स्वरूप हनुमान जी सक्षमा याचना करें हे शियू स्वरू खुम्मान जी, खुपा कर्म प्रकट होकर हमें दर्शन दे और इन शमायाजकों को शमादान दे सिहादित्त और रिपुदमन अब तो तुम पर यह सत्य प्रकट हो गया है कि शिव भक्तों को पीड़ित करने वाला सैम पीड़ा भोगने से बच नहीं सकता शिव भक्तों के आग्रापर आज तुम्हें शमादान मिल रहा है तुम्हें राजा चंद्रसेन का राज उन्हें प अे धोनों सीव भक्तों को शैम भगवान शिव को इनकी रक्षा की चिंता रहती है यह तो भगवान शिव की कृपा है यह कृपा तम्हारी भक्ति के कारण है तुम दौनों शिवभक शिव को मानते हो तो वो तुम्हें मानते हैं तुम दोनों का नाम शिवभक्तों में सदा अमर रहेगा तथा महा कालेश्यर जूत्रिलिंग की महिमाव में तुम्हारे नाम से वृद्धी होगी हेश उस्वरूप हनुमान जी आपने इन दोनों को ख्षमा दान दिया आप कृपाकर मुझे भी ख्षमा करें मैंने भी अपने पुत्र श्रीकर की शिवभक्ति में विख्न डालने के भूल की है तुम्हारे पोत्र श्रीकर की शिवभक्ति में तुम्हारी भूल समाकर विलीन हो गई है श्रीकर तुम आठमें जन्म में ब्रिजभूमी में नंद दोत के रूप में जन्म लोगी तथा भगवान विश्णू के करुणा अवतार श्री कृष्ण के पालक पिता बनोगी हे संकट मोचन हनुआन जी आपने बड़ी कृपा की प्रकट होकर हमें संकट से उबारा हमारी रक्षा की और हमें दर्शन दिये किन्तु किन्तु मैंने तो भगवान शिव जी की तन मन से अराधना किया है केवल शिव दर्शन की मेरी लाल्चा है तुपाकर उसे पूर्ण कर दीजिए शिव भक्त की इच्छा अवश्य पूर्ण होगी जै भुले नाथ भुबान भुले नाथ की जै अतुलित वल्धामा बजरेंग बले की जै भावली बजरेंग बले की जै के स्री रंदन महावीर बजरांग बले की जै भावान भुले नाथ शुशंपर की जै हो आपके दर्शन का लाप पाकर हम धन्य वेभगवन आपने हमारी गुहार सुनी हमारी रक्षा की इसी प्रकार हमारे राज्जोर राज्जोर्ण के राजा की वि रक्षा करें भगवन नाम समरन करने वाले की रक्षा बंधन से हम बंधे हुए वेदव्रत कर लाजोर चंद्र सेंथा अठों प्रहर हमारा समरन करते हैं आपसे प्रार्थना है कि इन दुष्ट शक्तियों से राज जी राजा और प्रजा की रख्षा के लिए आप विराजे रहें भगवन तथास्तु तुमारी मनो कामना पून होगी वेद्वरत यह जोतिरलिंग महा कालेश्वर जोतिरलिंग महा कालेश्वर जोतिरलिंग के नाम से जाना जाएगा जो भी भक्त शेव भस्म से इस जोतिरलिंग की पूजा करेगा वो मृत्य के भय से मुक्त होगा जगत के समस्त रोग पीड़ा और व्यादी से भी मुक्त होगा जोतिरल में भगवान महा कालेश्वर जोतिरलिंग मैं भगवान महा कालेश्वर की जैओ शिवके भक्त जनों ने पुकारा जब संकत पड़ने पर तब तब जो तिर लिंग में पधारे अजर अमर शिव शंकर हाज आमर शिव शंकर था आमर शिव शंकर हाज आमर शिव शंकर अजय अवर शिव शंकर अवंति नगर में वेत्रिय नामक लहता था एक ब्राह्मन घर में अगनिक करके स्थापना करता था शिव खूजन एक बार एक दैत्यासुर ने नाम था जिसका दूशन अपनी सेना लेकर उसने किया उस पे आक्रमन उसी समय शिव निंग सत्ते शिव शंकर बनके महाकाल दूशन असुर को सेना सहित तब धस्म किया तक्काल उसको जैन नगर में बना है जो तिर लिंग महाकालेश्वर जो इनके दर्शन है करदाशेव कृबा होती उस पर महाकालेश्वर की जैयो महाकालेश्वर की जैयो महातान शुवती जैवो महातान शुवती जैवो